नमस्कार दोस्तों, मैं Rekha Panwar PSSM blessing परिवार ऑडियो टीम डेराबसी से बोल रही हूँ। दोस्तों, ऑडियो नंबर आठ में हम लेखक के द्वारा बताए गए आनंद की एक नई अवस्था के बारे में जानेंगे, जिसे लेखक ने बहुत ही सुंदरता के साथ पॉइंट नंबर आठ में हमें बताया है। आनंद अस्तित्व की वह अवस्था है जिसमें आप संयम, दृढ़ता, धैर्य और आत्मा की परिवर्तनशीलता का विकास करते हैं। जहाँ पर सत्य आनंद का वास होता है, वहाँ कोई उतार चढ़ाव नहीं होता। आनंद के बिना धैर्य टिक नहीं सकता। आनंद के बिना धैर्य हमारे मूल को जला देता है और चिड़चिड़ाहट पैदा करता है। आनंद धैर्यवान है। दृढ़ता आनंद का ही परिणाम है। आनंद आपकी आत्मा को जीवंत बनाए रखता है और आपके पथ को साफ रखता है। दृढ़ता के साथ आनंद रेगिस्तान में ठंडी के दिन में एक अलाव के समान है। दृढ़ता के साथ आनंद एक तीर के समान है जो निशाने की तरफ उड़ रहा है। दृढ़ता के साथ आनंद एक प्रक्रिया है जिसमें आपके खुद का परिवर्तन एक ऐसी छवि में हो रहा है जो आपने अपनी दृष्टि में बना रखी हो। सहनशीलता दर्द और पीड़ा बन जाता है अगर यह आनंद से प्रेरित ना हो। आनंद आपको कठिनाइयों और परिस्थितियों का सामना करने के लिए प्रेरित करता है। आनंद यह साबित कर देता है कि आप कर सकते हैं और बन सकते हैं। आनंद आपके वाहनों को इतनी गहराई से प्रेरित करता है कि वह कोई भी हमले और दबाव का प्रतिरोध करते हैं जब तक आप अपने लक्ष्य तक नहीं पहुँच जाते। आनंद आपको अपरिवर्तनशीलता का स्वाद देता है और वह जो आपके अंदर अपरिवर्तनीय है, वही आपके अंदर परमानंद है। आनंद के क्षणों में कालातीतता, अंतरिक्षहीनता और अपरिवर्तता का अनुभव करते हैं। यह आनंद का एक क्षण हो सकता है, पर कितनी महिमा वह आनंद का पल अपने आप में समेट लेता है। अगर आपकी आँखें और कान इतने तीव्र हों कि वह उस क्षण की समृद्धि और विशालता को दर्ज कर ले और उस क्षण की सुंदरता के परिणाम को भी। उतार चढ़ाव एक दुखी व्यक्ति के लक्षण होते हैं। जिन्होंने अभी तक आनंद की आग को नहीं छुआ, वह दुखी इंसान है। एक दुखी व्यक्ति दिशाहीन होता है। वह ये सोचता है कि एक नई दिशा वह नहीं है जिसके पीछे वह जाना चाहता है। न केवल अपनी दिशाओं और लक्ष्यों को वह बदलता है, लेकिन इससे भी, भी बुरी बात यह है कि वह उनके बीच उतार चढ़ाव करता रहता है।
दूसरी तरफ एक आनंद से भरा हुआ व्यक्ति के लिए कोई भी दिशा जो सुंदरता, अच्छाई, धर्म, आनंद और आज़ादी की तरफ जा रही हो, वह उसी का हिस्सा है, क्योंकि आनंद सभी दिशाओं को उस आनंद के स्तोत्र की तरफ ले जाता है। पॉइंट नंबर नौ, आनंद अस्तित्व की वह अवस्था है जिसमें आपकी ज़िम्मेदारी की भावना बढ़ जाती है, धार्मिकता की भावना बढ़ जाती है और साथ ही जीवन के प्रति सामान्य रूप से व्यावहारिक भागीदारी की भावना भी। ज़िम्मेदारी की भावना आपकी पीठ पर भारी बोझ और क्रोध के स्तोत्र में तब बदल जाती है जब वह आनंद का परिणाम ना हो। आनंद ज़िम्मेदारी की भावना को अस्तित्व में लाती है। आनंद उसका विकास करती है और उसे महान सेवा के लिए एक यंत्र बनाती है। धार्मिकता का भाव आनंद का फल है। आनंद में धार्मिकता आतंक में बदल जाता है और अंत में एक अत्याचारी आत्मधर्म व्यक्ति का निर्माण करती है, जो अपनी धार्मिकता की शक्ति का उपयोग लोगों को बढ़ने और फूल देने से पहले नष्ट करने के लिए करता है। धार्मिकता की भावना एक बहुत ही विकसित भावना है, जो एक व्यक्ति को यह दिखाता है कि कैसे एक बीज उगने और खिलने की प्रक्रिया में है। धार्मिकता मन में फूल को धारण करने की क्षमता है और बीज को पूर्णता हासिल करने में प्रोत्साहित भी करता है। केवल आनंद में ही धार्मिकता को समझा जा सकता है। आनंद आपको रेगिस्तान में लेकर नहीं जाएगा, पर वह आपको परेशानियों, मुश्किलों और ख़तरों की दुनिया में काम करने और रहने के योग्य बनाएगा। यह आपको मानवता की मुक्ति के लिए चल रहे काम में शामिल करता है। आनंद आपको अपने कर्तव्य की तरफ खींचता है और आपको जितना हो सके आनंद को फैलाने के काम में लगा देता है, जैसे कि आप भूखे को खाना और प्यासे को पानी बांटते हैं। पॉइंट नंबर दस, आनंद अस्तित्व की वह अवस्था है जिसमें आपका खजाना आपका दरवाज़ा खोल देता है और आपकी छिपी हुई प्रतिभा, कीमती यादें, पिछला ज्ञान और सिद्धियाँ आपके सचेत मन के अंदर प्रवाह करती हैं। आनंद धीरे धीरे मुक्त होता है और वह धीरे से आपके ख़जाने का दरवाज़ा खोलता है। आपके ख़जाने में आपकी प्रतिभाएँ निकलती हैं जिसे आपने विकसित किया है और साथ में दूसरी प्रतिभाओं को भी विकसित करने के लिए संजोया है। आपके ख़जाने में से वह कीमती यादें निकलती हैं जिसे आप अपनी रोशनी के महल को बजाने, बनाने में उपयोग करते हैं। आपके ख़जाने में से अतीत का ज्ञान निकलता है जो आपके काम में उपयोग के लिए तैयार है।
इस तरह आप खुद को अतीत के खजाने से घिरा हुआ पाते हैं और वही परोपकारी उद्देश्य के साथ आप उच्च और बड़े क्षेत्रों में सेवा करते हैं। अगर आप अपनी खुशी में ज़्यादा देर तक रहते हैं तो आप देखेंगे कि कितने सारे आभूषण आपके पैरों में आ गिरेंगे जो पिछले जन्मों में खो गए थे। जीवन आपके सारे हीरों को इकट्ठा करके आपको वापस देगा जब आप उसे रचनात्मक तरीके से उपयोग करेंगे बिना किसी लोभ के, लेकिन सभी प्राणियों के हित के लिए। आनंद कई बड़े खजानों की चाबी है। यह ऑडियो यहीं समाप्त होता है दोस्तों। अगले ऑडियो हम अगले ऑडियो में हम आखिरी के दो पॉइंट्स ग्यारह और बारह के द्वारा आनंद के ज्ञान को और गहराई से जानेंगे। धन्यवाद।